काले चने और दूद की एक्तम नई तरीके की मिठाई हलो फ्रेंड्स मैं इकता आपका अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ आज मैं बहुत ही टेस्टी बहुत ही लाजबाब काले चने और दूद की दो रेसिपी लेके आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी बनेगी तो पहली जो है रेसिपी वो बर्फी है और दूसरा हलवा है तो ये इतनी सांदार बर्फी होती है तो आपने कई तरगी मिठाई खाई होगी लेकिन आप एक बार इस तरह से काले चने की जरूर मिठाई खाई यह बहुत ही तेश्टी और बहुत ही स्वाधिश्ट और बहुत ही आसानी से सबसे इजी तरीके से आप इसे बना सकते हैं तो यह देखिए यह बर्फी जो है कोई नहीं कहेगा कि यह चने की बर्फी है तो इस होली आप इसे जरूर ट्राइ करिए तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो आप जरूर कमेंट करके बताएगा कि आप कहां से कमेंट कर रहे हैं तो मैंने यह काले चने की यह जो स्वीट रेसिपी है वो दू रेसिपी बनता रही है पहली जो है चने का हलवा बनाऊंगी और दूसरा बर्फी तो बस देर नहीं करते हैं चलिए बनाते हैं तो इसके लिए देखे मैंने चना लिया एक बाउ और इसे चार से पाँच घंटा भी गो दिया था और थोड़ा से दो nट किलिए बॉैल कर लिया है और अब इसे हम इसका पेस्टेル बनाएंगी तो देखे मैंने मीक्सर के जार में डाल दिया है और इसका पेस्ट बलानों तो जिसे हलका सा बॉयल करने से इस मिठाई का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है तो ये देखिए इस पेस्ट को मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी तो एकदम नई तरीके की मिठाई है तो आप इस बार होली में जरूर ये ट्राइ करिएगा और काफी हेल्दी होती है तो बस देखिए इस पेस्ट को मैंने निकाल लिया है और आगे चलते हैं यहाँ पर देखिए मैंने गैस पे कड़ाई रखती है और यहाँ पर हम घी डालेंगे तो देखिए दो चमच मैंने घी डाल दिया है और अब हम ये जो पेस्ट है इसे डालके बहुत अच्छे से भूनेंगे गैस का फ्लेम लो रखेंगे लो फ्लेम में हम बहुत ही अच्छे से इस पेस्ट को भूनेंगे तो देखिए हम इसको लो फ्लेम में भूनेंगे और ये देखिए इस तरह से हम चलाते हुए लो फ्लेम में भूनेंगे बहुत ही स्वाधिस्ट एकदम नए तरीके क मिठाई होगी तो आपने चने का बहुत सारी रेसिपी खाई होगी लेकिन एक बार इस तरह से चने की स्वादिस्ट मिठाई बनाई है और इसके आगे मावा की मिठाई भी फेल हो जाती है तो ये देखिए दो से तीन मिनट में ऐसे नीचे लगने लगेगा तो यहां पर आप जान रहे हैं कि गैस का फ्लेम लो करके हमें इस वो बहुत ही अच्छे से भुनना है और प्रॉपर आपको चलाते रहना है कहीं आपको रुकना नहीं है ये चीजों का ध्यान रखना नहीं तो नीचे से लग जाएगा और ये देखिए इस तरह से हम बहुत ही अच्छे से भ गी डालूंगी इस तरह से घी डालके हम और भूनेंगे एकतम नए तरीके की ये मिठाई है तो आप इसे किसी भी तहवार में जरूर ट्राइ करिएगा तो ये देखिए इसको हम एकतम अच्छे से भूनेंगे ताकि जो इसका जो अच्छा टेस्चर आने लगे तो बहुत ही अच्छी सी अब देखिए इस तरह से महकाने लगी है अब ये देखिए दीरे दीरे आपको दीख रहा होगा कि बहुत ही अच्छी सी सोनी सोनी महकाने लगे तब आप समझेए कि ये परफेक्ट भून गया है तो इतना भूनने के बाद तो अब इसमें हम फिर से दूड डा लेंगे यानि की एक लीटर मैंने पूरा टोटल दूड डालाया है तो ये देखिए एक गलास दूड मैंने डाल दिया है और ये दूसरे गलास बहुत ही स्वाधिष्टी मिठाई बनती है लेकिन देखिए सुरवात में आपको बहुत ही अच्छे से इसको बुणना है तो ये देखिए इसमें मैंने दो गलास दूड डाल दिया है और गुटलिया ना बने ये सब चीजों का ध्यान रखना है और इसे हम बहुत ही अच्छे से चलाएंगे तो देखिए बहुत जल्दी ये जो चना का मिस्रण है वो दूड को एब्सॉर्ब कर लेता है तो अब हम य बावा का टेक्स्चर आएगा तो ये देखिए मैंने मिल्क पौडर डाल दिया है और इन सब को अच्छे से मिक्स करेंगे तो इक्तम नए तरीके की मैंने बताया है मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और ये दीखिए इन सब को हमको अच्छे से चलाना है अब यहा सकते हैं तो इसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है और हल्दी पता है बहुत हल्दी रहती है तो बहुत ही स्वाधिस्ट एक्तम नई तरीके की बर्फी बनती है तो बस देखिए इसे लगातार हम चलाते हुए इसको हम गाढ़ा करेंगे तो जैसे जैसे यह चीनी भी बिखल रही है तो आपको यह दिख रहा होगा कि यह एकदम पतला होते जा रहा है सुरवात में तो यह काफी ड्राइ था और अब देखिए इसमें हम कुछ ड्राइफूट डाल देंगे तो आपने मैंने मताया कि चैने की कई रेसिपी खाई है लेकिन एक बार आप इस तरह होली से नए तरीक बहुत स्वाधी है अब मैं दो रेसिपी बनाऊंगे तो यह देखिए आप आप दिख रहा होगा कि दीरे दीरे गाडा हो रहा है कि आप यह इस तरह से हल्वा भी ईसका मैं सकते हैं तो आप ये देखिए आपको दीख रहा होगा कि अभी दीरे दीरे इस तरह से गाड़ा होने लगेगा तो अगर आप बर्फी नहीं बनाना चाहते हैं आप हल्वा बनाना चाहते हैं तो आप हल्वा भी बना सकते हैं तो आधे को मैं इस तरह से हलवा में यूज़ करूंगी तो यहाँ पर देखिए मैं उपर से हलवे में घी डाल दे रही हूँ और उपर से ड्राइपुड भी डाल दे रही हूँ तो बहुत ही स्वादिश्ट ये चने का हलवा और बर्फी बनता है तो ये देखिए ये हलवा भी बहुत ही सांदार और टेश्टी बना हुआ है तो अब जो आधा बचा हुआ है इसको हम जमाएंगे तो आप ये जो आधा बचा हुआ मिसरण है इसे किसी भी थाली या प्लेट में निकाल लीजिए और अच्छे से फैला लीजिए तो बस देखिए इसे हमने अच्छे से प्लेट में फैला लिया है एक्तम नए तरीके की ये हलवाई जैसी मिठाई बनती है कोई नहीं कहेगा कि ये मार्केट की नहीं बनी है बहुत ही स्वादी स्टो बहुत ही टेस्टी ये हलवा और ये बर्फी बनता है तो उपर से भी खुब सरा आप ड्राइपुट डाल दीजे ये देखिए इसे भी डालके एक घंटे के लिए रूम टंपरेचर पर छोड़ देंगे बहुत ही सांदार ये बर्फी देखिए जमी है ये देखिए एकतम सांदार बर्फी जमी है और इसे हम कट कर लेंगे तो आपने कई रेसिपी खाई होगी लेकिन एक बार आप इस तरह से चने की बर्फी बनाएए एकतम स्वादी स्टो टेस्टी बनेगी तो ये देखिए बस इस तरह से कट कर लेंगे और मैंने बता है एक दम मारकेट जैसी होती है एक दम मावा की मिठाई बनती है क्योंकि इसमें मैंने दूद पुरा 1 लिटर डाला है और इसकी बर्फी को मैं आपको निकाल की दिखा रही हूँ एक तम परफेक्ट ये बर्फी देखिये एक तम पर्फेक्ट जमी है यह देखिए यह तरह का इसको बर्फी दिखा रहा है बहुत ही तम पर्फेक्ट बर्फी जमी है आई होप कि यह आपको चने की दोनों रेसिपी जरूर पसंद आई होगी फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सेर, सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा थैंक्यू फ्रेंड